राजकोट ना एम्स होस्पिटल मां श्वाश्रोग विभाग मां दर्दियों ना सचोट नीदान चालू धही गया छे त्यारे समग्र गुजरात मां एक पण होस्पिटल मां उपलब्द न होई ते वो बोड़ी पेथेस्मोग्राफी मशी नहीं उपलब्द छे तो जोई ये के भी रीते ही दर्दियों ना इलाज साई छे लाखो दर्दियों माटे संजीवनी समान एम्स होस्पिटल राजकोट खाते अनेक रोगों ना निदान माटे ओपीडी विभाग कार्यरत थे गया छे त्यारे आजे तमने माहितगार करीशू एम्स होस्पिटल ना श्वास रोख विभाग वशे अब तत मीडिया द्वारा एम्स होस्पिटल ना श्वास रोख विभाग नी रूपरू मुलाकात रई ग्राउंड रिपोर्ट थकी जनताने माहितगार कर्या हादा श्वास ने लगता तमाम रोग नी सचोट OPD सारवार एम्स उस्पिटल खाते मातर 10 रुपिया मां उपलब्द छे अध्यतन टेक्नोलोजी मां श्वास रोग ना निदान माटे बोडी पैथेस्मोग्राफी मशीन उपलब्द छे चे गुजरात मां एक मातरा एम्स उस्पिटल मां उपलब्द छे त्यारे जोई ये समगर विपाग मां केवरिते डोक्टर्स नी टीम काम करी रही छे अने क्या-क्या अध्यतन साथनों नी छे सुवी धाओ एम्स अस्पितल के स्वास रोग विबाग में हम पोहुचे है हम आपको द्रश्य दिखाएंगे स्वास रोग विबाग के द्रश्य है ये एक्स्क्लूजिव द्रश्य अब तक मीडिया मारफ़द पूरे देस की जनता को हम दिखा रहे क्योंकि नीजी अस्पितल के सामने एम्स अस्पितल लोगों के लिए आसिरवाद रूप अस्पितल है यहां के डॉक्टर संजै हमारे साथ जुड़े है जो डिस्प्ले में आपको मशीनरी दिखाए दे रहे है उस मशीन के बारे में हम जानकारी लेना चाहेंगे सर एम्स दूसरी अस्पितल से किस तरह अलग दिखी एडवांस मशीने सबसे एक इंपोर्टेंट कारण है यहां पर दूसरे यहां के जो डॉक्टर हैं काफी क्वालिफाइड हैं उनका एक्सपिरियन्स प्लस एडवांस मशीन हैं दोनों का कॉंबिनेशन मिलके हम मरीज को बहुत अच्छी सेवा दे पा रहे हैं कुछ बीमारियां हैं जो बाहर पकड में नहीं आती हो यहां पे पकड में आती हैं जिससे टाइमरी इलाज मिलेगा जिससे उनको फाइदा मिलेगा यह पूरे गुजरात में कहीं नहीं है क्या है इसकी खासियत यह है कुछ बीमारिय में डाइग्नोज कर सकते हैं तो इस मशीन का महत्तव है कुण कुण से सरे क्यूपमेंट ऐसे है जो पूरे गुजरात में कहीं नहीं है पर एम्स में है कि एक यह कार्डियो पूर्मरी एक्सराइज टिस्टी मशीन है जो अभी बहुत ही कम सेंटर पे हैं अगर है तो वह बहुत जादा यूज में नहीं हो रही है तो इस मशीन का यह महत्व है अगर कोई बीमारी है उसको सांस क्योंकि सांस फूलने के बहुत सारे कारण हो सकते है जैसे कि लंग्स हो सकता है उसके लाबा हार्ट की बीमारी हो सकती है या खून की कमी हो सकती है या उसकी आदत की वज़े से भी और रेगुलर एक्सराइज नहीं करता है वो भी एक फैक्टर हो सकता है उसकी सांस फूलने का तो यह उसकी तरफ ही इशारा करती है जिससे हम एक डाइरेक्शन में बढ़ सके उसी तरीके से हम ऐसा नो भी सब टेस्ट उसमें करवा दें उसमें हम उस बीमारी उस ओर्गन से स्पेसिफिक हम जांच करवा सकते हैं वो इसकी तरफ इशारा करती है यह मसीन हमको देखने को मिल रही है यह उसका नाम किया है खास करके लोग इससे भी एक एडवांस ब्रोंकोस्कोपी का भी एक एडवांस वर्जन भी ओरड़ी आ चुका है एमस में वो भी बाइदा नेक्स मंद वो एक्टिवेट हो जाएगा तो उससे भी हमें लंग कैंसर की डाइग्नोसिस बहुत अर्ली सेज में हम कर पाएंगे आपके अभी OPD उससे प्सटिव टी शुरु होगे है करीबन एक साल हो गया है कुम कुम से मरेज आरहे हैं खासकर करके क्या-क्या विमाकर प्ली को मिल in खी यहाँ पर एक हमने एक इनलीसिस भी रहता लास्ट वन येरमें यहाँ पर हमें किस तरह के पिशंट देखने को मिलें सबसें ओ कि तो और क्योंकि हमारे पास उसको डाइगनोज करने के लिए मशीने भी है और उसको अगर टाइमिल इलाज किया जाए और उसको अवोईड किया जाए इन चीजों को तो उसमें काफी कारगर हो सकता है तो एक तो ILD काफी कोमन है यहाँ पे देखने को मिला दूसरा हमें लंग कैंसर भी काफी देखने को मिला यहाँ पे यह ट्रीटमेंट जो चल रही है यह क्या ट्रीटमेंट है और इससे क्या फाइदा होता देखी यह एक जाच है जिसको हम स्पाइरोमेटरी कहते हैं यह एक इससम से पल्मोनी फंचन टेस्ट का मतलब है हमें फेपसे की कितनी कपैस्ति यह वो देखने को मिलती है मैं इससे असकर के सर निजी अस्पताल से एम्स का इस डिपार्टमेंट सबसे अलग है लोगों को बहुत सारी आसाए है अपिक्षा है एम्स से अभी सर क्या मिसेद दिना चाहेंगे स्वास रोग विबाग की ओर से देखिए यहाँ पे एम्स में सबसे बड़ी बात है मशीने अच्छी है लेकिन यहाँ पे जो बंदे हैं जो मैन पावर है वो भी ट्रेंड है दोनों को कॉम्बिनेशन ही बहुत इफेक्टिव है तो लेकिन मैं यहाँ पे राजकोर्ट में सबसे एक चीज कहना चाहूँग का व्यसंग त्यागें क्योंकि व्यसंग बहुत स्री बिमारियों का कारण बंता है जैसे स्मगिंग यहाँ पर गुटका तंबाखू जैसे यहाँ पर मावा कहते हैं, तो उस सब को छोड़ें, जिससे उनको, क्योंकि यह बहुत सरे बिमारियों को कारण बनते हैं Charges क्या है, OPD का तो 10 रुपे है, परन्तु जिसको रिपोर्ट करवाना पड़े है, तो उसके Charges क्या क्या है तो वो भी charges बहुत minimum है, जैसे एक जाच है spirometry, यहाँ पर इसका charges 150 rupees है, जबकि अगर आप यह प्राइवेट में करवाएंगे, इसका ही charges 800 rupees minimum पड़ता है, कुछ जगए इसका charges 1000 में भी होता है चाच करके सबसे बड़े charges जहां पर बाहर लगते हो निजी अस्पताल में, ऐसे कौन से charges है, जो एमस होस्पिरल के स्वास्रोक विबाग में बहुत सस्ते में होते हैं जैसे इस spirometry ही है, यह 150 rupees का है, जबकि बाहर अगर इसको हम करवाएंगे, 800 से 1200 रुपेगी जाच होती है कार्डियो पल्मनी exercise testing है, इसका हम सिर्फ 250 rupees चार्ज करते हैं, जबकि बाहर यही जाच अगर हम करवाएंगे तो यह 5000 में पड़ेगा ब्रोंकोस्कोपी है, इसका चार्ज हमने सिर्फ 500 rupees रखा है, जबकि बाहर यही 10,000 अप्रोक्सिमेंट में पड़ेगा जिस तरह डोक्टर संजाई ने अब तक मीडिया से exclusive बात की, स्वास रोग विबाग का यह द्रश्य है, जो पूरा department हमने आपको बताया कि EMS एक लोगो के लिए आसिरवात समान हस्पताल है, आपको कोई भी स्वास रोग के तहट दर्द हो तो EMS की विजिट आप और शियर ले, केमरा पसंद दिपेश गरोदरा के साथ, रूशी दवयापताक मीडिया राजकूट